हेलो स्टूडेंट्स, मैं rohan sisodiya स्वागत करता हूं आपका गामा चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है रीजनिंग का सिलॉक्स। सिलॉक्स लगभग सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आता है और bank exam में तो इसका वेटेज काफ़ी ज़्यादा होता है। जनरली टॉपिक स्टूडेंट्स को बहुत कंफ्यूज करता है, बट अगर आपने इसमें कमांड पा लिया तो इसके एग्जाम्स में क्वेश्चन बहुत एक्यूरेसी के साथ बहुत कम टाइम में आप कर सकते हो। तो आज मैं पूरी कोशिश करूंगा काफ़ी डिटेल में इसको समझाने की, ताकि आप लोगों के डाउट हमेशा हमेशा के लिए क्लियर हो जाए। तो चलते हैं हम क्लासरूम में और समझते हैं इस टॉपिक को। डियर स्टूडेंट्स, अगर सभी एग्जाम रिलेटेड कंटेंट आप एक ही चैनल पर चाहते हो तो अभी इस चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और अगर Exam Prep को आप हाई लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप और Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो देखते हैं कि सिलॉक्स क्या होता है। सिलॉक्स में हमें डिडक्टिव रीजनिंग करनी पड़ती है कोई भी कंक्लूजन तक पहुंचने के लिए। इसमें हमें कुछ स्टेटमेंट दिए रहते हैं, उनसे हमें डिड्यूस करना रहता है कि इनका क्या कंक्लूजन आएगा। एक चीज़ ध्यान रखना है इसमें हमें कि ये जो स्टेटमेंट्स दिए रहते हैं ये फैक्चुअली ट्रू नहीं हो, बट इन क्वेश्चंस में हमें इन्हें सही मान के क्वेश्चंस को करना है। जैसे अगर आपको कहा गया है कि ऑल कैट्स आर डॉग्स, अब हमें पता है कि रियल लाइफ में इसका कोई मीनिंग नहीं है, ऐसा हो नहीं सकता, but for the sake of question हमें इन स्टेटमेंट्स को ट्रू मान के कंक्लूजन निकालना रहता है। तो सिलॉक्स में मेनली ये चार केसेस होते हैं जो हमें बहुत अच्छे से आने चाहिए। कुछ और भी केसेस होते हैं ओनली वाले, बट अभी वो हम नहीं देखेंगे। तो सबसे पहला केस है ऑल ए आर बी, फिर है no A is B, some A are B और some A are not B. इन चार केसेस को हम डिटेल में देखेंगे। इनमें ए और बी जो है ये सब क्या कहलाते हैं, एलिमेंट्स कहलाते हैं। तो चलते हैं अपन आगे और इनको समझते हैं। तो सबसे पहला केस देखते हैं अपन, ये है ऑल ए आर बी। तो जब ऑल ए आर बी बोलेंगे हम तो ये दो डायग्राम बनेंगे। इनमें से जो ये फर्स्ट डायग्राम है इसको हम बोलते हैं लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम। तो जब भी आप क्वेश्चंस करोगे तो आप सिर्फ ये वाला डायग्राम बनाओगे, पहला वाला, और जो दूसरा वाला डायग्राम है इसको आपको ध्यान रखना है माइंड में। दोनों डायग्राम नहीं बनेंगे, है ना। एक चीज तो ये हो गई ध्यान रखने वाली। दूसरा, ये तो हमारा स्टेटमेंट हो गया ऑल ए आर बी, है ना, और ये हमारे कंक्लूजन्स हैं। इन सबको अभी हम चेक करेंगे। जब भी कंक्लूजन में आर हो, इसका मतलब ये है कि फर्स्ट और सेकंड केस अगर दोनों में ही वो सही होता है तो ही हम उसको सही बोलेंगे, तभी हम उसको बोलेंगे कि वो फॉलो करता है। और अगर एक में भी वो उसको फॉलो नहीं करता है तो हम बोलेंगे नॉट फॉलो। अब जब अपन क्वेश्चंस करेंगे तो मैं कई बार सही और गलत बोलूंगा, बट इसका मतलब ये है कि वो फॉलो कर रहा है या फिर नॉट फॉलो कर रहा है। तो आप इससे कंफ्यूज मत होना, ठीक है ना। फॉलो या फिर नॉट फॉलो को मैं कई बार इंटरचेंजेबली राइट या रॉन्ग बोल सकता हूं। तो जब ऑल ए आर बी बोलेंगे तो एक डायग्राम ऐसा बनेगा जिसमें सभी ए बी के अंदर आ जाएंगे और दूसरा डायग्राम ऐसा बनेगा जिसमें ए और बी ओवरलैप करेंगे एक दूसरे से। ये दोनों ही पॉसिबिलिटी होती हैं ऑल ए आर बी में। अब एक एक करके हम कंक्लूजन्स को देखते हैं और जो कंक्लूजन पहले और दूसरे डायग्राम दोनों को फॉलो करेगा वही फाइनली फॉलो करेगा स्टेटमेंट को। तो चेक करते हैं एक एक करके। अब पहला कंक्लूजन कह रहा है some A R B. Are का मतलब है कि उसको हर केस में सही होना है, हर केस में फॉलो करना है। अब पहला केस देखते हैं अपन, लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम। यहाँ पर सभी ए बी के अंदर है तो डेफिनेटली कुछ ए तो ऐसे होंगे ही होंगे जो बी के अंदर होंगे। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो कि अगर आप बोलो कि जितने भी ए हैं ये सब एजुकेटेड हैं, तो हम ये गारंटी के साथ कह सकते हैं कि हाँ यार इसमें से कुछ ए तो एजुकेटेड है ही है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको इसको समझना है। तो जब हम बोलते हैं सम ए आर बी, तो पहले केस के हिसाब से जब सभी ए बी हैं तो कुछ तो ए ऐसे होंगे ही जो बी होंगे, तो ये तो इसको फॉलो करेगा। सेकंड डायग्राम, यहां पर भी आप देखो जब सब ए बी होंगे तो कुछ तो ए ऐसे होंगे ही होंगे जो बी को फॉलो करेंगे, तो ये भी सही है, ये भी फॉलो करेगा। तो फाइनली ये कंक्लूजन जो है ये फॉलो करेगा। सेकंड चेक करते हैं, some B R A. R का क्या मतलब है कि ये डेफिनेट है कि इसको हर केस में ट्रू होना है, एक भी बार ये गलत हुआ तो कंक्लूजन फॉलो नहीं करेगा। अब पहला डायग्राम देखते हैं, यहां पर जो भी बी होंगे ये ए बी होंगे, है ना। यहां पर बी और ए का ओवरलैप हो रहा है, तो कुछ बी ए होंगे, ये वाली बात तो फॉलो कर रही है यहां पर। सेकंड डायग्राम में देखें, जब सभी बी ए हैं तो कुछ तो बी ए होंगे ही होंगे, तो ये भी फॉलो कर रहा है, तो ये कंक्लूजन भी क्या फॉलो करेगा। फिर अगला देखते हैं, some A are not B. First diagram में देखते हैं, अब यहां तो सभी ए बी के अंदर हैं, तो क्या हम बोल सकते हैं कि कुछ ए बी नहीं होंगे? तो ये चीज तो फॉलो नहीं कर रही, तो पहले केस में तो फॉलो नहीं होगा। सिमिलरली सेकंड डायग्राम में भी जब हम बोलते हैं कि some A are not B, तो यहां तो ए और बी का कंप्लीट ओवरलैप है, तो ये बात गलत हो जाएगी कि कुछ ए बी नहीं है। तो दोनों ही केस में ये कंक्लूजन जो है ये फॉलो नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे भी फॉलो नहीं हो रहा, यहाँ पे भी फॉलो नहीं हो रहा, तो ये आ जाएगा अपना नॉट फॉलो। फिर नेक्स्ट कंक्लूजन है some B are not A, इसको देखते हैं। तो आप देख सकते हो कि इस रीजन में जो बी होंगे वो ए नहीं होंगे, तो ये चीज तो फॉलो कर रही है, बट ये कंक्लूजन सेकंड डायग्राम में फॉलो नहीं करेगा क्योंकि ए और बी का कंप्लीट ओवरलैप है, तो हम ये नहीं कह पाएंगे कि कुछ बी ए नहीं है, तो यहाँ पे फॉलो नहीं होगा। तो फाइनल कंक्लूजन क्या है हमारा, नॉट फॉलो। मैंने आपको बोला था कि दोनों ही डायग्राम में अगर फॉलो कर रहा है तो ही हम हमारा कंक्लूजन फॉलो करेगा, एक में भी अगर फॉलो नहीं किया तो नॉट फॉलो। तो यहाँ पे एक में फॉलो नहीं किया इसलिए नॉट फॉलो आ गया। अब नेक्स्ट कंक्लूजन देखते हैं, ये बोल रहा है ऑल बी आर ए, सभी बी ए हैं, बट पहले केस में ही हमें दिख रहा है कि सभी बी ए नहीं है, सब ए जो हैं वो बी हैं पर सभी बी ए नहीं है। यहाँ पे जो बी है ये ए तो नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, ये तो फॉलो नहीं कर रहा। और सेकंड केस में, सेकंड केस में ऑल बी आर ए वाली बात तो सही हो जाएगी, बट क्योंकि एक भी केस में वो फॉलो नहीं कर रहा तो आंसर क्या आ जाएगा, हमारा कंक्लूजन क्या रहेगा, नॉट फॉलो। फिर नेक्स्ट कंक्लूजन है नो ए इज बी, कोई भी ए बी नहीं है। इसका मतलब ए और बी आपस में एक दूसरे को टच नहीं कर रहे हैं। तो आप पहले डायग्राम में देख सकते हो कि ए और बी आपस में ओवरलैप कर रहे हैं, ये पूरा ओवरलैप वाला एरिया है। और सेकंड डायग्राम में भी ए और बी पूरे ओवरलैप कर रहे हैं। तो नो ए इज बी, कोई भी ए बी नहीं है, ये वाली बात दोनों में ही फॉलो नहीं करेगी, तो ये कंक्लूजन फॉलो नहीं करेगा। तो हमने ऑल ए आर बी जो स्टेटमेंट है, पहले तो उससे दो जो डायग्राम बनते हैं वो बनाए और एक एक कंक्लूजन को हमने चेक किया और समझा कि कौन सा फॉलो करेगा और कौन सा फॉलो नहीं करेगा। ऐसे ही कंक्लूजन्स आपको क्वेश्चंस में दिए रहेंगे और आपको चेक करना रहेगा कि वो फॉलो कर रहे हैं या नहीं। इसलिए इसको जितने अच्छे समझोगे उतने आपके क्वेश्चंस सिलॉक्स के इजी हो जाएंगे। तो फर्स्ट केस अपन ने देख लिया है, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट केस पर। यह है केस टू। इसमें हमारा स्टेटमेंट क्या है, नो ए इज बी। तो जब no A is B statement होता है तो इस तरीके का डायग्राम बनता है। आप ए और बी को बना लेते हो और उनके बीच में क्रॉस लगा देते हो। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि किसी भी कंडीशन में ए और बी आपस में एक दूसरे को ओवरलैप नहीं करेंगे, टच नहीं करेंगे। तो ध्यान रखने वाली बात यह है कि नो ए इज बी में सिर्फ एक ही डायग्राम बनता है और यही हमारा लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम होता है। तो अब एक एक करके कंक्लूजन्स को चेक करते हैं। तो पहला कंक्लूजन बोल रहा है सम ए आर बी, कुछ ए बी हैं, मतलब ए और बी आपस में टच करेंगे। बट हम डायग्राम को देख सकते हैं किसी भी कंडीशन में ए और बी आपस में एक दूसरे को टच नहीं करेंगे, तो डायग्राम के हिसाब से ये चीज फॉलो नहीं करेगी। फिर सेकंड देखते हैं सम बी आर ए, कोई फर्क नहीं पड़ता, इस कंडीशन में भी हमें पता है कि ए और बी आपस में एक दूसरे को टच नहीं करेंगे, तो ये भी नॉट फॉलो आ जाएगा। नेक्स्ट वाला है some A are not B. इसको थोड़ा ध्यान से समझना। जब हमें पता है कि कोई भी ए बी नहीं हो सकता तो हम बहुत श्योरिटी से और गारंटी से कह सकते हैं कि कुछ तो ए ऐसे हैं जो बी नहीं होंगे। आ रही बात समझ में? तो यहां पर ये चीज फॉलो करेगी। इसको एक और एग्जांपल से समझाता हूं। अगर हम कहें कि सौ लोग हैं और सौ के सौ लोग वेजिटेरियन नहीं हैं, तो हम कह सकते हैं कि उनमें से फिफ्टी लोग ऐसे हैं जो वेजिटेरियन नहीं हैं। उसी प्रकार अब देखते हैं अपन some B are not A, यहां पर भी वही बात है, जब एक भी बी ए नहीं है तो गारंटीड है कि कुछ बी ऐसे हैं जो ए नहीं होंगे, तो ये भी क्या करेगा, फॉलो करेगा। नेक्स्ट कंक्लूजन बोल रहा है ऑल बी आर ए, सभी बी ए हैं, ये तो बिल्कुल हो ही नहीं सकता क्योंकि ए और बी तो टच ही नहीं कर सकते एक दूसरे को, तो ये भी फॉलो नहीं करेगा। फिर नेक्स्ट है नो बी इज ए, जब कोई भी ए बी नहीं है तो कोई भी बी ए भी नहीं हो सकता, तो ये वाली बात भी क्या है, सही है, ये भी फॉलो करेगी।
ये सेकंड लास्ट केस में मैंने गलती से फॉलो लिख दिया है, ये नॉट फॉलो आना चाहिए। तो नो ए इज बी के केस में जो स्टेटमेंट था हमारा, इसके लिए जो डायग्राम बनेगा ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। बेस्ट पार्ट ये है कि इसमें सिर्फ एक ही केस है, सिर्फ एक ही डायग्राम बनता है। अब चलते हैं हम आगे केस थ्री में। अब यहां आप देखोगे कि चार डायग्राम है, चार पॉसिबिलिटीज हैं, तो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो ये वाला जो है हमारा, ये है लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम। जब भी क्वेश्चन आएगा सम ए आर बी बोलेंगे तो हम यही डायग्राम बनाएंगे और बाकी तीन डायग्राम हम दिमाग में रखेंगे। एक बार ए और बी आपस में ओवरलैप कर रहे हैं थोड़ा सा फर्स्ट केस में, सेकंड केस में बी जो है वो बिल्कुल ए के अंदर है, थर्ड केस में ए जो है वो बिल्कुल बी के अंदर है, और फोर्थ केस में ए और बी का कंप्लीट ओवरलैप है। तो अब इन चारों ही डायग्राम में, चारों ही केसेस में कंक्लूजन को सही होना है, सही होने के लिए एक में भी गलत तो गलत, क्योंकि ये क्या है, डेफिनेट है। आर का क्या मतलब है, डेफिनेट, किसको हर केस में सही होना है, तभी जाके वो कंक्लूजन फॉलो करेगा। तो देखते हैं अपन पहला कंक्लूजन, ये बोल रहा है सम बी आर ए। तो यहां पर जो बी होंगे ये ए होंगे, तो पहला तो फॉलो कर रहा है। सेकंड में बोल रहे हैं सभी बी जो है सेकंड केस में वो ए है, तो सम बी आर ए वाली बात तो सही होगी। जब पूरे ही बी ए हैं तो कुछ तो बी ए होंगे ही होंगे, तो सेकंड केस में भी फॉलो करेगा। फिर देखते हैं third case, some B are A, तो यहां पर जो बी होंगे ये डेफिनेटली ए होंगे, तो थर्ड वाले केस में भी ये फॉलो करेगा। फिर लास्ट केस देखते हैं, लास्ट में ए और बी का कंप्लीट ओवरलैप है, तो सम बी आर ए वाली बात यहाँ पे भी फॉलो हो रही है। जब पूरे ही बी ए हैं तो कुछ तो बी ऐसे हैं जो ए होंगे, तो ये भी फॉलो कर रहा है। तो फाइनली ये वाला जो कंक्लूजन है ये फॉलो कर रहा है। अब नेक्स्ट कंक्लूजन देखते हैं some A are not B वाला। तो पहले डायग्राम में यहां पर जो ए है ये हम बोल सकते हैं कि बी नहीं है, तो ये तो फॉलो कर रहा है। सेकंड वाले केस में यहां पर जो ए होंगे हम बोल सकते हैं कि ये बी नहीं है, तो ये भी फॉलो कर रहा है। अब थर्ड डायग्राम में देखते हैं, यहां तो सभी जो ए हैं वो बी है, तो ये बात कि कुछ ए बी नहीं होंगे ये तो बिल्कुल गलत हो जाती है, तो यहाँ पे डज नॉट फॉलो, और एक भी फॉलो नहीं करेगा तो फाइनल कंक्लूजन क्या है, नॉट फॉलो। लास्ट वाला भी देख लेते हैं, ए और बी का कंप्लीट ओवरलैप है फोर्थ डायग्राम में, तो some A are not B वाली बात कि कुछ ए बी नहीं होंगे ये गलत है, ये भी फॉलो नहीं करेगा। सिमिलरली हम देखते हैं some B are not A, तो पहले केस में तो ठीक है, यहाँ पे जो बी होंगे वो ए नहीं होंगे, तो ये तो फॉलो कर रहा है। सेकंड केस में पूरे ही बी जो है वो ए है इस केस में, तो some B are not A, कुछ बी ए नहीं होंगे वाली बात फॉलो नहीं करेगी, और इसलिए फाइनल कंक्लूजन भी क्या होगा, नॉट फॉलो। एक ने भी फॉलो नहीं किया तो नॉट फॉलो। थर्ड वाला देख लेते हैं, इसी में some B are not A, ठीक है, यहाँ पे जो बी होंगे वो ए नहीं होंगे, ये फॉलो कर रहा है। ये सिर्फ मैं आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि आप समझ जाओ कि चारों ही केसेस में कैसे हम क्वेश्चन को डिड्यूस करेंगे, है ना। एक में भी अगर फॉलो नहीं करेगा तो हम वहीं पर रुक सकते हैं, पर ये आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए आपको समझा रहा हूं, इसलिए मैं चारों केसेस बता रहा हूं। फिर लास्ट वाला फोर्थ केस देखते हैं, यहाँ तो सभी ए बी हैं तो some B are not A वाली बात गलत हो जाएगी, ये भी फॉलो नहीं करेगा। नेक्स्ट कंक्लूजन देखते हैं, ऑल बी आर ए वाला। तो जब लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम देखेंगे फर्स्ट वाला, तो यहीं पर यह बात गलत साबित हो जाएगी, ये फॉलो नहीं कर रहा है, क्योंकि पूरे बी जो है वो ए नहीं है, तो डज नॉट फॉलो, और यहाँ डज नॉट फॉलो हो गया तो फाइनल कंक्लूजन भी क्या हो गया, नॉट फॉलो। उसी समय आपको कंक्लूजन पता चल जाएगा क्या है, फिर भी अपन समझ लेते हैं और सेकंड डायग्राम देखते हैं। तो सेकंड डायग्राम के केस में ऑल बी आर ए वाली बात फॉलो कर रही है। थर्ड डायग्राम के केस में ऑल बी आर ए वाली बात फॉलो नहीं कर रही, ऑल ए बी है, सभी ए बी है इस डायग्राम में, बट सभी बी ए नहीं है, तो ये फॉलो नहीं हो रहा। और फोर्थ केस में जहां ए और बी का कंप्लीट ओवरलैप है, यहां पर भी ये बात फॉलो हो रही है। फिर अगला देखते हैं ऑल ए आर बी, पहले केस में ये बात फॉलो नहीं होगी, पहले डायग्राम में ही, तो कंक्लूजन क्या हो गया, नॉट फॉलो। यहीं पे हमें हमारा आंसर मिल गया, बट चेक कर लेते हैं आगे भी। सेकंड डायग्राम में क्या हो रहा है, सभी बी जो है वो ए के अंदर है, बट सभी ए बी के अंदर नहीं है, तो ये वाली बात भी फॉलो नहीं करेगी। थर्ड डायग्राम में ये बात फॉलो हो रही है क्योंकि यहाँ पे सभी ए बी के अंदर है, और फोर्थ डायग्राम में भी ये बात फॉलो हो रही है क्योंकि ए और बी का कंप्लीट ओवरलैप है, तो हम बोल सकते हैं कि all A R B. But ये सिर्फ समझने के लिए, एक भी अगर डायग्राम फॉलो नहीं कर रहा है तो हमारा कंक्लूजन, फाइनल कंक्लूजन क्या रहेगा, नॉट फॉलो। और अगर चारों फॉलो कर रहे हैं उसी केस में हम बोल पाएंगे कि हमारा कंक्लूजन है फॉलो। ये बहुत अच्छे से आपको समझनी है चीज, ठीक है। और ये कब, जब बात हो रही है डेफिनेट की, आर की बात हो रही है, इस की बात हो रही है। जब कैन भी आएगा, पॉसिबिलिटी आएगा, मे भी आएगा, तब हम अलग तरीके से क्वेश्चंस को अप्रोच करेंगे। अब हम देखते हैं last conclusion, no A is B. तो ये तो लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम जो फर्स्ट डायग्राम है उसी में गलत हो गया, क्योंकि ए और बी तो आपस में टच कर रहे हैं और ये कह रहा है कि टच नहीं करना चाहिए, तो ये फॉलो नहीं कर रहा। सेकेंड डायग्राम में भी ए और बी का ओवरलैप है, टच कर रहे हैं, तो ये वाली बात वहां पे भी गलत हो जाएगी। उसी प्रकार से थर्ड में भी गलत हो जाएगी और उसी प्रकार से फोर्थ में भी गलत हो जाएगी। फाइनल कंक्लूजन है नॉट फॉलो। तो जो सम ए आर बी वाला हमारा केस है यही सबसे ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम देता है। तो इसमें आपको लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम बनाना है क्वेश्चन करते समय, और बाकी तीन डायग्राम दिमाग में रखने हैं क्योंकि वो तीन केस भी बनते हैं सम ए आर बी में। तो इसी के साथ अब अपन चलते हैं नेक्स्ट केस पे, केस फोर्थ पर। इस केस में दो डायग्राम बनते हैं और क्या केस है ये, some A are not B. तो जब some A are not B बोला जाए तो आप सिंपली ए और बी को दूर दूर बना दो, और यही हमारा क्या है, लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम। एक और केस बनेगा इसमें जिसमें ए जो है वो कंप्लीटली बी को ओवरलैप करेगा और बी अंदर रहेगा। तो यहां वाले जो ए हैं ये बी नहीं रहेंगे और वो इस बात को बता रहे हैं some A are not B. तो चेक करते हैं अब कंक्लूजन्स को। पहला कंक्लूजन बोल रहा है सम ए आर बी। तो मैं पहले डायग्राम को देखते ही बता सकता हूं कि ए और बी में ओवरलैप नहीं है, तो ये वाली बात गलत हो गई। फाइनल कंक्लूजन भी क्या हो गया, नॉट फॉलो। सेकेंड केस में ये बात सही रहेगी बट उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर अपन देखते हैं second conclusion, some B are A. कुछ बी ए है but least possible Venn diagram में ही हमें दिख रहा है कि ए और बी आपस में एक दूसरे को टच नहीं कर रहे हैं, तो ये नॉट फॉलो आ जाएगा हमारा फाइनल कंक्लूजन। सेकंड केस क्या बोल रहा है, जिसमें सभी बी जो है वो ए है, तो सम बी आर ए वाली बात सही हो जाएगी इस केस में। कुछ तो बी ऐसे हैं ही जो ए होंगे, बट हमारा फाइनल कंक्लूजन तो यही रहेगा, नॉट फॉलो, क्योंकि एक भी बार फॉलो नहीं हुआ तो final conclusion is not follow. Follow करने के लिए उसको सभी केसेस में सही होना पड़ेंगे। तो यहाँ पे दो डायग्राम है, उन दोनों में ही अगर वो फॉलो करता है तो हम कह सकते हैं फॉलोज। अगला देखते हैं conclusion, some B are not A. तो पहले केस में तो ये बात बिल्कुल वैलिड है, पूरे के पूरे बी ए नहीं है तो some B are not A वाली बात वैलिड है। सेकंड केस में ये बात इनवैलिड हो गई, ये फॉलो नहीं कर रहा है क्योंकि वहां तो पूरे ही बी जो है वो ए है इस डायग्राम में, तो some B are not A, कुछ बी ए नहीं है वाली बात फॉलो नहीं करेगी, और फाइनल कंक्लूजन क्या हो गया, नॉट फॉलो। फिर नेक्स्ट कंक्लूजन देखते हैं, all B are A, least possible Venn diagram में ही ये वाली बात फॉलो नहीं करेगी क्योंकि ए और बी का कोई भी ओवरलैप नहीं है, तो ऑल बी आर ए वाली बात फॉलो नहीं करेगी। यही हमारा फाइनल कंक्लूजन है। सेकंड केस में ये बात वैलिड है, सभी बी ए है, बट उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारा फाइनल कंक्लूजन तो यही रहेगा। फिर हम चलते हैं नेक्स्ट केस पे, all A are B, again least possible Venn diagram में ही ये फॉलो नहीं करेगा, और सेकंड केस में भी ये फॉलो नहीं करेगा क्योंकि सभी ए बी नहीं है, सभी बी ए हैं बट सभी ए बी नहीं है, यहां पर जो ए है ये बी नहीं है। फिर हम देखते हैं last conclusion, no A is B. तो लीस्ट पॉसिबल में तो ये बात सही दिख रही है, कोई भी ए बी को टच नहीं कर रहा है, बट सेकंड केस में ए और बी आपस में एक दूसरे को टच कर रहे हैं, तो ये बात फॉलो नहीं करेगी और यही हमारा फाइनल कंक्लूजन रहेगा। तो हम देख रहे हैं कि some A are not B वाले केस में कुछ भी हम कंक्लूड नहीं कर सकते। पॉसिबिलिटी सभी चीजों की है, पॉसिबिलिटी है, बट कंक्लूड नहीं कर सकते डेफिनेटली। तो इसी के साथ सभी इंपॉर्टेंट चार केसेस हमने देख लिए। इसमें अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो वापस जाना, रिविजिट करना, देखना, समझना, क्योंकि अगर ये समझ में नहीं आया है तो क्वेश्चंस आपसे नहीं होंगे। इसको बहुत अच्छे से समझ लेना, कुछ भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछना। और ये अगर अपने अच्छे समझ लिए तो सिलॉग्स आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। चलते हैं अब अपन आगे, कुछ टिप्स देखते हैं। कई बार एग्जाम में सम की जगह कुछ अलग वर्ड्स भी यूज करते हैं, जैसे at least, few, many, most, half, 80%, 99% और 1%। तो वो कुछ भी यूज करे, इन सभी का एक ही मतलब है। इन सभी का मतलब क्या है? ये सब सम ही है। आप 85% लिखो, 20% लिखो, मैनी लिखो, मोस्ट लिखो, फ्यू लिखो, इन सभी का क्या मतलब है? सम। तो सम मान के ही आपको इसको इंटरप्रेट करना है क्वेश्चंस में। उसी प्रकार सेकंड केस में ऑल के सिनोनिम्स क्या हैं? ईच, एवरी और 100%। इन सभी का क्या मतलब है? इन सभी का मतलब है ऑल। तो इस टाइप के वर्ड से आप क्वेश्चंस में कंफ्यूज मत होना, आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए कि सम के सिनोनिम्स क्या हैं और ऑल के सिनोनिम्स क्या हैं। चलते हैं आगे। अब हम अब हम देखते हैं कॉम्प्लीमेंट्री पेयर कंक्लूजन्स के। ईदर और के क्वेश्चंस एग्जाम में 5 में से 1 या 2 तो आते ही आते हैं। तो इस केस को हम क्वेश्चन करके समझेंगे, क्योंकि इसमें कुछ कंडीशंस को फॉलो करना होता है, तभी हम ईदर और यूज कर सकते हैं। तो जैसे हमारे सामने ये स्टेटमेंट है और ये कुछ कंक्लूजन्स हैं दो, तो इस केस में मैं क्वेश्चन करते जाऊंगा और आपको समझाते जाऊंगा। तो जब हम बोलते हैं सम ए आर बी, तो लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम कैसे बनता है इसका? ये ए आ गया, ये बी आ गया। यही हमने देखा था सम ए आर बी में कि ए और बी का ओवरलैप कर दो, वही हमारा लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम होता है। फिर सेकंड स्टेटमेंट क्या है? सम बी आर सी। तो बी और सी में भी मैं ऐसे ही ओवरलैप करा दूंगा, तो मैंने यही ओवरलैप करा दिया बी और सी में भी, और स्टेटमेंट के बेसिस पे मेरे डायग्राम बन चुके हैं। अब मैं कंक्लूजन्स को चेक करूंगा एक एक करके। तो पहला कंक्लूजन देखते हैं, सम ए आर सी। आर का मतलब है कि हर केस में इसको सही होना है, और मैं एक सेकंड में देख के कह सकता हूं कि ए और सी का ओवरलैप बिल्कुल भी नहीं है। तो ये वाला कंक्लूजन कि कुछ ए सी है, ए और सी में ओवरलैप है वाली बात क्या हो गई, फॉलो नहीं करती। फिर सेकंड कंक्लूजन है some A are not C. अब देख के तो ये बात सही लग रही है, बट आपको पता होना चाहिए कि जब हम सिलॉक्स क्वेश्चन करते हैं तो लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम के अलावा भी कुछ केसेस होते हैं। तो जब हम सम ए आर बी बोलते हैं तो एक ऐसा भी केस होता है जब ए और बी आपस में कंप्लीट ओवरलैप करते हैं।
होता है ना। उसी प्रकार से जब सम बी आर सी हम बोलते हैं तो एक केस ऐसा भी होता है जब बी और सी आपस में कंप्लीट ओवरलैप करते हैं। तो अगर मैं ए को यहां से कॉम्प्रेस करके बी के ऊपर ले जाऊं पूरा का पूरा, और उसी प्रकार सी को यहां से कॉम्प्रेस करके पूरा का पूरा बी पे ले जाऊं, तो उस केस में ए बी और सी आपस में ओवरलैप करेंगे कुछ इस तरीके से। अब इस केस में सम ए आर नॉट सी वाली बात फॉलो नहीं करेगी। अब ये चीज नहीं हो सकती क्योंकि यहां तो ए और सी का ओवरलैप हो चुका है। तो अब हम देखते हैं कि कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स की कंडीशन क्या होती है। इसमें सबसे पहली कंडीशन है कि जो दोनों कंक्लूजन है वो फॉलो नहीं करें। रॉन्ग का यहां पे क्या मतलब है? नॉट फॉलो, है ना, इससे कंफ्यूज मत होना। तो ये कंडीशन तो फुलफिल हो रही है। आप देखो ये वाला भी फॉलो नहीं कर रहा है और ये वाला भी फॉलो नहीं कर रहा है, ये पहली कंडीशन फुलफिल हो गई। Both the elements must be same in the two stated conclusions. Elements किसको बोलते हैं? ये जो ए और सी है ना, इसको एलिमेंट्स बोलते हैं। ये रहा ए, ये रहा सी, ये रहा ए, ये रहा सी। तो जो दोनों एलिमेंट्स हैं वो दोनों ही कंक्लूजन में होने चाहिए। तो आप देखोगे कि इस में भी ए और सी है और इस कंक्लूजन में भी ए और सी है, तो ये भी कंडीशन फुलफिल हो रही है। थर्ड कंडीशन बोल रही है कि हमें कॉम्प्लीमेंट्री पेयर को ढूंढना है। तो ये कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होते हैं, एक ऑल सम नॉट, एक सम नो, ये सबसे पॉपुलर है और एग्जाम में आता है। एक है सम सम नॉट, ये कम पूछा जाता है। तो आप देख सकते हो कि यहां पे सम और सम नॉट वाली कंडीशन फुलफिल हो रही है। ये रहा आपका सम वाला केस और ये रहा आपका सम नॉट वाला केस, तो तीनों ही कंडीशन फुलफिल हो रही है। तो इस केस में हम कह सकते हैं कि जो दो हमारे कंक्लूजन है, ये दोनों कंक्लूजन जो है ये क्या बना रहे हैं? कॉम्प्लीमेंट्री पेयर। और हमारा आंसर क्या होगा? ईदर कंक्लूजन वन और two must be correct answer choice. ये ऑप्शन में मिल जाएगा आपको, ईदर वन और टू करके। तो ये आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए क्वेश्चंस, और ये एग्जाम में आता ही आता है। कंडीशंस का आपको ध्यान रखना है, और लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम बनाने के बाद कोई और केस बन सकता है उसका भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका एक चार्ट है मेरे पास जो मैं आपके लिए यहाँ पे प्रेजेंट कर रहा हूं। इसको आप अच्छे से इसके नोट्स बना लेना या मेमोराइज कर लेना, ये काफी हैंडी रहेगा आपके ईदर और के क्वेश्चंस के लिए। ध्यान रखना आप यहाँ पे सम और सम नॉट है, और ऑर्डर जो है एलिमेंट्स का वो इंपॉर्टेंट नहीं है सम सम नॉट में। सम और नो के केस में भी एलिमेंट्स का ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं है। ऑल और सम नॉट के केस में order of element is important. अब ऑर्डर का क्या मतलब है? जैसे यहां ए और बी आए तो यहां ए और बी आए, यहां बी और ए आ गया और यहां पे ए और बी आए, ये ऑर्डर आगे पीछे हुआ, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आंसर पर। हमारा कंक्लूजन इधर और ही रहेगा। सेम कंडीशन टू के अंदर भी है, ए बी हो जाए, ए बी हो जाए तो भी वही बात है, बी ए हो जाए, ए बी हो जाए तो भी वही बात है। बट थर्ड कंडीशन में आपको ध्यान रखना है, वैसे ये बहुत रेयरली पूछा जाता है, है ना, सबसे ज्यादा पाला आपका इससे पड़ेगा और फिर इससे। तो थर्ड कंडीशन में अगर ऑल ए इज बी है तो some A are not B ही आना चाहिए। आप some B are not A वाली बात नहीं कह सकते, ये कॉम्प्लीमेंट्री पेयर नहीं बनाएगा। इस केस में ए और बी का ऑर्डर इंपॉर्टेंट होता है। यहां ए आ गया, बी आ गया, तो फिर यहां पे बी और ए नहीं आएगा। यहां आपको चाहिए तो फिर यहां पे भी ए और बी ही चाहिए इसी ऑर्डर में। तो इस चीज का आप अच्छे से ध्यान रखना। चलते हैं अब हम आगे, और डेफिनेट वर्सेस पॉसिबिलिटी वाला जो कॉन्सेप्ट एग्जाम में पूछा जाता है उसको भी थोड़ा और डिटेल में और अच्छे से समझते हैं। तो जब भी क्वेश्चन आए आपके पास, आपको सबसे पहले देखना है कि जो कंक्लूजन है वो डेफिनेट है या पॉसिबिलिटी वाला है। डेफिनेट कंक्लूजन कैसा रहेगा? इज, आर, ये डेफिनेट कंक्लूजन है। पॉसिबिलिटी कंक्लूजन कैसे होंगे? कैन बी, मे बी, या फिर वो पॉसिबिलिटी करके ही पूछ लेगा आपसे। तो सबसे पहला टास्क तो यह है कि जो कंक्लूजन है वो डेफिनेट का है या पॉसिबिलिटी का है। अगर वो डेफिनेट का है और एक भी केस में इनकरेक्ट हो जाता है, फॉलो नहीं करता है, तो फाइनल कंक्लूजन भी क्या रहेगा? Not follow. और अगर conclusion least possible Venn diagram के केस में सही होता है तो आपको और चेक करना रहेंगे दूसरे केसेस कि क्या वो सभी केसेस में सही है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि एक कंक्लूजन को फॉलो करने के लिए सभी केसेस में फॉलो करना जरूरी है। एक में भी अगर वो फॉलो नहीं करता है तो वो डज नॉट फॉलो वाली कैटेगरी में आ जाएगा। कब? जब डेफिनेट हो। फिर एक कंक्लूजन आता है पॉसिबिलिटी वाला। इस केस में एक भी केस में अगर आपका कंक्लूजन फॉलो कर रहा है तो आपका फाइनल कंक्लूजन भी क्या रहेगा? फॉलो। पॉसिबिलिटी का तो यही मतलब है ना कि क्या ये हो सकता है, एक बार भी हो गया तो आप बोलोगे यस ये पॉसिबल है, ये हो सकता है। पॉसिबिलिटी वाले केस में अगर लीस्ट पॉसिबल वाले वेन डायग्राम में आपको कोई चीज दिख रही है कि फॉलो नहीं हो रही, तो फिर आपको वापस चेक करना पड़ेगा कि क्या वो सभी केस में फॉलो नहीं हो रही, तभी आप फाइनली बोल पाओगे नॉट फॉलो। अगर एक भी केस में फॉलो कर गई तो आपको फिर आपका फाइनल कंक्लूजन क्या होगा? फॉलोज। तो ये बहुत अच्छे से ध्यान रखना। मैक्सिमम लोग यही आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं कि जो क्वेश्चन है वो डेफिनेट का है कि क्वेश्चन है वो पॉसिबिलिटी का है, और दोनों को अप्रोच करने का तरीका डिफरेंट है। तो यहाँ पे मैंने आपके लिए समराइज कर दिया है, इसको बहुत अच्छे से समझ लेना, और मैं एक एग्जाम्पल से भी आपको ये समझाऊंगा। तो देखते हैं एक एग्जाम्पल ताकि ये डाउट आपके मन में नहीं रहे। तो जो स्टेटमेंट दिए हैं सबसे पहले इनके बेसिस पे हम डायग्राम बना लेते हैं, और डायग्राम बनाने के लिए हम क्या यूज करेंगे? लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम। जो मैंने आज बताए थे आपको डायग्राम्स, उनमें हमेशा जो फर्स्ट वाला है वो लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम है। तो पहला स्टेटमेंट है सम ए आर बी, ए और बी में मैं ओवरलैप करा देता हूं।
सेकंड स्टेटमेंट है ऑल बी आर सी, तो सभी बी सी के अंदर है, ऑल वाले का लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम ऐसे बनता है। फिर है सम सी आर डी, ये बन गया। और लास्ट स्टेटमेंट है नो डी इज ई, कोई भी डी जो है वो ई नहीं है। ये सब हम देख चुके हैं शुरू के चार केसेस में। तो least possible Venn diagram use करके सभी स्टेटमेंट से हमने एक फाइनल डायग्राम बना लिया है। अब हम एक एक कंक्लूजन को देखते हैं। तो पहला कंक्लूजन बोल रहा है some E can be A. Can be मतलब क्या है, ये पॉसिबिलिटी का केस है। अब ध्यान से देखना और समझना, डी और जो ई है ये आपस में एक दूसरे को टच नहीं कर सकते, पर कहीं पे भी ऐसा नहीं कहा है कि ई ए को टच नहीं कर सकता, ठीक है। तो हो सकता है कि डी ई को टच नहीं करे, बट ये जो ई है ये ऐसे ए को टच कर ले, ये होने से कोई नहीं रोक सकता। तो ये चीज पॉसिबल है। और पॉसिबिलिटी केस में एक भी बार अगर कोई चीज सही हो तो वो फॉलो करती है। ये आ गया हमारा। नेक्स्ट देखते हैं ऑल सी आर बी, सभी सी जो है ये आर जो है ये क्या बता रहा है कि ये डेफिनेट का केस है। इसका मतलब क्या है, एक बार भी अगर ये फॉलो नहीं करेगा तो डज नॉट फॉलो हमारा फाइनल कंक्लूजन हो जाएगा। अब सभी बी जो है वो सी हैं, बट सभी सी बी नहीं है। इस रीजन में जो सी है वो बी नहीं है। तो ऑल सी आर बी वाली बात लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम में तो फॉलो नहीं कर रही, तो ये क्या हो जाएगा, नॉट फॉलो। डेफिनेट के केस में एक भी बार फॉलो नहीं किया मतलब डज नॉट फॉलो। डेफिनेट का मतलब क्या है कि आप बोल रहे हो कि हर केस में ये फॉलो करेगा, तो एक भी बार फॉलो नहीं किया तो आप साफ साफ बोल सकते हो कि ये बात सही नहीं है, does not follow. Third conclusion देखते हैं, ये बोल रहा है all A being C is a possibility, तो ये पॉसिबिलिटी वाला केस है, मतलब एक भी बार सही हुआ तो फॉलो करेगा। तो ये क्या बोल रहा है कि सभी ए जो है वो सी के अंदर आ सकते हैं, तो ये बात तो सही लग रही है। तो देख लेते हैं ये कैसे सही है। देखो ऑल बी आर सी, सभी बी सी के अंदर है। अब सी को तो मैं कितना ही बड़ा बना सकता हूं, सी को मैं ऐसे बड़ा बना के ए को भी इसके अंदर ले सकता हूं। उस केस में सभी ए सी हो जाएंगे, तो ये वाली बात क्या हो जाएगी, फॉलो करेगी। सी पे कोई रिस्ट्रिक्शन थोड़ी ना है, वो तो कितना ही बड़ा हो सकता है, वो तो डी को भी अंदर ले सकता है, ठीक है ना, और सी चाहे तो ई को भी अंदर ले सकता है। तो थर्ड केस में सभी ए सी हो सकते हैं, तो ये फॉलो करेगा। फिर फोर्थ कंक्लूजन देखते हैं, ये बोल रहा है some B R D, R मतलब ये क्या है, डेफिनेट वाला कंक्लूजन। इसका मतलब क्या है, इसको हर केस में सही होना है फॉलो करने के लिए। एक में भी अगर इसने फॉलो नहीं किया तो फाइनल कंक्लूजन नॉट फॉलो हो जाएगा। अब डायग्राम में हम बी और डी पे फोकस करते हैं और हम देख रहे हैं साफ साफ कि बी और डी आपस में एक दूसरे को टच नहीं कर रहे हैं, तो सम बी आर डी वाली बात फॉलो नहीं कर रही और एक केस में भी फॉलो नहीं कर रही, तो हमारा फाइनल कंक्लूजन क्या है, डज नॉट फॉलो। तो इस प्रकार से हमने पॉसिबिलिटी और डेफिनेट दोनों ही टाइप के कंक्लूजन देख लिए और समझा उनको कि डायग्राम से कैसे हम कंक्लूड कर सकते हैं। इसको समझने की कोशिश करना अच्छे से, और नहीं भी अगर समझ में आया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी आगे हम और क्वेश्चंस करेंगे और जैसे जैसे हम क्वेश्चंस करेंगे आपको और क्लैरिटी आती जाएगी। तो चलते हैं अब हम आगे और कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस करते हैं। तो पहले क्वेश्चन में जो स्टेटमेंट है इनसे हम हमारा वेन डायग्राम बनाते हैं। तो ये बोल रहा है ऑल हैट आर मैट, सभी हैट क्या है, मैट है, तो सभी हैट को हम मैट के अंदर ले लें, यही हमारा लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम बनता है। और फिर बोला है ऑल मैट आर रेट, सभी जो मैट हैं वो रेट हैं, तो ये कुछ इस तरीके से हमारा डायग्राम बन जाएगा, सभी मैट रेट के अंदर आ जाएंगे। अब हम एक एक करके कंक्लूजन देखते हैं। तो पहला कंक्लूजन बोल रहा है some rat are hat, definitely यहाँ पे जो रेट होंगे वो हैट भी होंगे, ओवरलैप हो रहा है, तो ये चीज़ तो फॉलो कर रही है। सेकंड देखते हैं few mat are rat, few का क्या मतलब है, फ्यू का मतलब है सम। जब सभी मैट रेट हैं तो कुछ तो मैट डेफिनेटली रेट होंगे ही होंगे, तो ये चीज़ भी फॉलो करेगी। फिर देखते हैं हम थर्ड कंक्लूजन, ये बोल रहा है ऑल रेट आर मैट, सभी रेट मैट हैं, और ये जो है डेफिनेट कंक्लूजन है। एक भी केस में अगर ये फॉलो नहीं करेगा तो हम हमारा कंक्लूजन क्या रहेगा, डज नॉट फॉलो। अब आप देख सकते हो कि इस एरिया में जो रेट है ये मैट नहीं है, है ना, तो हम बोल सकते हैं कि ये फॉलो नहीं करेगा। ध्यान रखना, इसी कंक्लूजन को अगर ऐसे लिखते कि all rat can be mat, अगर ये पॉसिबिलिटी का क्वेश्चन होता तो हाँ वो सही हो जाता, क्योंकि मैं ऑल के केस में मैट और रेट को कंप्लीट ओवरलैप करा सकता हूं इस तरीके से। ऑल के केस में दो चीजें बनती हैं, एक बार मैट पूरा रेट के अंदर आ जाता है और एक बार मैट और रेट का ओवरलैप होता है। ये आप चेक कर सकते हो, पढ़ चुके हैं हम। पर ये पॉसिबिलिटी वाला केस नहीं है, ये कौन सा केस है, डेफिनेट वाला, ऑल रेट आर मैट. और मेरे वेन डायग्राम में ही मुझे दिख रहा है कि यहाँ जो भी रेट होंगे वो मैट नहीं है, तो सभी रेट मैट नहीं है, तो ये चीज़ क्या होगी, फॉलो नहीं करेगी। फिर लास्ट वाला देखते हैं, all mat can be hat, all mat can be hat. तो जब ऑल हैट मैट है ये लीस्ट पॉसिबल डायग्राम है। इसमें एक और डायग्राम बनता है जहां हैट और मैट का ओवरलैप हो जाए, तो उस केस में ये चीज़ फॉलो करेगी। और क्योंकि ये पॉसिबिलिटी वाला केस है तो उसमें एक भी बार फॉलो करे तो हम बोलते हैं कि वो फॉलो करेगा। तो आप देख रहे हो कि लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम बनाने के साथ साथ हमें हमेशा पॉसिबिलिटी वाले केस का भी ध्यान रखना है क्वेश्चन करते समय। तो इस क्वेश्चन में जो कंक्लूजन है वो डेफिनेट वाले भी थे और पॉसिबिलिटी वाले भी थे, और दोनों को ही हमने देख लिया कि कैसे अप्रोच करना है। इसके बाद अपन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्या बोल रहा है statement, all Jim are Tim. सभी जो जिम है वो क्या है, वो टिम है। और सम टिम आर किम, तो सम के केस में कैसा लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम बनता है, सिर्फ ओवरलैप करा दो आप। अब हम देखते हैं हमारा पहला conclusion, some Kim are Jim, ये डेफिनेट वाला कंक्लूजन है। तो इसको फॉलो करने के लिए हर केस में फॉलो करना है, एक भी केस में फॉलो नहीं किया तो does not follow. Least possible Venn diagram को देखते ही हमें दिख रहा है कि किम और जिम में ओवरलैप नहीं है, तो हम गारंटी से डेफिनेटली ये बात नहीं बोल सकते कि सम किम आर जिम, तो ये डज नॉट फॉलो। फिर सेकंड देखते हैं, नो किम इज जिम, कोई भी किम जिम नहीं है। अगेन ये क्या केस है, डेफिनेट। इसको हर केस में सही होना है, एक भी केस में गलत हुआ तो फॉलो नहीं करेगा। अगर मैं किम को बड़ा करता हूं, किम को तो मैं बड़ा कर सकता हूं, तो अगर मैं किम को बड़ा करता हूं तो उस केस में मैं किम और जिम को ओवरलैप करा सकता हूं, और उस केस में मैं कह सकता हूं कि कुछ तो किम जिम हो जाएंगे। तो ये जो कंक्लूजन है कि कोई भी किम जिम नहीं हो सकता, ये क्या हो जाएगा, डज नॉट फॉलो। मैंने आपको पहले ही कहा था कि हमें हर केस का भी ध्यान रखना है, जो दिख रहा है उसमें ही अगर फॉलो नहीं कर रहा तो वेल एंड गुड, पर जो दिख रहा है उसमें अगर फॉलो नहीं कर रहा तो हमें यह भी देखना है कि क्या कोई दूसरा केस ऐसा तो नहीं है जहां ये फॉलो कर रहा है, एंड वाइसे वर्सा। ठीक है, अब आप एक चीज़ और नोटिस करोगे कि जो पहले दोनों ही कंक्लूजन है वो फॉलो नहीं कर रहे हैं, एक सम वाला है एक नो वाला है, और ये क्या बनाते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर, और एलिमेंट्स भी सेम है किम और जिम, तो ये क्या बनाते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर। तो ये कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बनाएंगे, तो हम कंक्लूजन में बोलेंगे, हमारा जो आंसर होगा उसमें कि ईदर वन और टू फॉलोज, या तो एक फर्स्ट वाला फॉलो करेगा या फिर सेकंड वाला फॉलो करेगा, पर दोनों at a given time follow नहीं करेंगे। तो हमने कॉम्प्लीमेंट्री पेयर भी देख लिया। अब थर्ड कंक्लूजन देखते हैं, hundred percent Kim are Tim. Hundred percent का क्या मतलब है, इसका मतलब है ऑल। तो ऑल किम आर टिम, क्या सभी किम टिम हैं क्या? ये डेफिनेट है, पॉसिबिलिटी नहीं है। तो एक भी बार गलत हुआ तो गलत, डज नॉट फॉलो आ जाएगा हमारा कंक्लूजन। अब डायग्राम देखते ही हम कह सकते हैं कि सभी किम जो हैं टिम नहीं है। सभी किम टिम हो सकते हैं, कैन बी, पॉसिबिलिटी है, बट ये पॉसिबिलिटी का क्वेश्चन नहीं है। ये क्वेश्चन क्या का है? डेफिनेट वाला है। तो ऑल किम आर टिम वाली बात फॉलो नहीं कर रही। फिर हम चलते हैं फोर्थ कंक्लूजन पर, some Tim are not Jim. तो टिम और जिम में बात हो रही है और ये क्या है? डेफिनेट वाला है। अब देखते ही लग रहा है कि यहाँ पे जो टिम है वो जिम तो नहीं है, तो हमें दूसरे केसेस भी चेक करने रहेंगे। ऑल वाले केसेस में और कौन सा केस होता है? एक केस ये होता है ऑल जिम आर टिम, और दूसरा केस कौन सा होता है जहां सभी जिम और टिम का ओवरलैप हो जाए। तो इस केस में क्या मैं कह सकता हूं कि some Tim are not Jim? मैं नहीं कह सकता। उस केस में यह बात फॉलो नहीं करेगी। तो सभी केसेस का आपको ध्यान रखना है हमेशा। और थर्ड और फोर्थ कंक्लूजन्स को अगर देखें तो यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री पेयर नहीं बनेंगे क्योंकि एलिमेंट सेम नहीं है। यहाँ पे टिम है, यहाँ पे किम है, यहाँ पे टिम है और यहाँ पे जिम है। अगर किम होता तो हम ऑल या सम नॉट वाला कॉम्प्लीमेंट्री पेयर एक्सप्लोर कर सकते थे, देख सकते थे कि बन रहा है कि नहीं। इसी के साथ चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन बोल रहा है सम ए आर बी और some B are C. Some A are B का ये बन गया लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम और सम ए आर सी का ये बन गया least possible Venn diagram. Exactly ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है जिसमें इस तरीके का वेन डायग्राम बने ऑडी कार की तरह। देखते हैं पहला conclusion some A R C, देखते ही हम कह सकते हैं फॉलो नहीं कर रहा क्योंकि ये डेफिनेट है और हमारे केस में हम साफ देख सकते हैं कि ये ए और सी में कोई ओवरलैप नहीं है, तो एक भी केस में गलत तो गलत। फिर अगला है some A are not C. अभी मैंने आपको बताया था कुछ देर पहले कि some A are not C दिख तो सही रहा है डेफिनेट के केस में, बट हमें दूसरे भी केसेस कंसिडर करना पड़ेंगे। और एक केस ऐसा बनेगा जहां हम ए बी और सी तीनों को ओवरलैप करा दें, तो ये वाली बात भी क्या हो जाएगी, डज नॉट फॉलो। और अब आप देख सकते हो फर्स्ट और सेकंड कंक्लूजन को, ये सम है, ये सम नॉट है, एलिमेंट सेम है और दोनों ही कंक्लूजन फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो ये आपस में क्या बना देंगे, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर, ईदर और, ईदर वन फॉलोज और टू फॉलोज। अब हम देखते हैं थर्ड केस। थर्ड कंक्लूजन बोल रहा है नो ए इज सी, कोई भी ए सी नहीं है। लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम में तो ये बात ठीक दिख रही है, बट ये डेफिनेट है, हमें दूसरे केस भी देखना रहेंगे। और दूसरे केस में जब हम चेक करेंगे तो हम ये नहीं कह सकते कि कोई भी ए सी नहीं होगा, यहाँ पे ए और सी का ओवरलैप हो रहा है, तो ये वाली बात भी क्या हो गई, डज नॉट फॉलो। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो फर्स्ट और थर्ड कंक्लूजन ये भी एक कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बना रहे हैं।
कौन सा केस है ये? ये सम वाला है और ये नो वाला है, दोनों ही फॉलो नहीं कर रहे हैं और एलिमेंट्स ए और सी दोनों में ही सेम है। तो ये भी क्या बनाएगा, एक कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बनेगा। फिर हम देखते हैं फोर्थ वाला, all B can be C. अब ये क्या है, पॉसिबिलिटी का क्वेश्चन है। एक बार भी फॉलो करेगा तो हम बोलेंगे इट फॉलोज। अब यहाँ पे तो हमें लग नहीं रहा कि all B can be C हमारे लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम में, बट हमें पता है कि एक डायग्राम ऐसा भी बनता है और इस केस में हम ये कह सकते हैं कि सभी बी सी हो सकते हैं, तो ये फॉलो करेगा। विथ प्रैक्टिस आपको ये चीज़ बनाना नहीं पड़ेगी, आप सिर्फ ये फर्स्ट डायग्राम को देखने के बाद सब कुछ विजुअलाइज कर लोगे। पर अभी आपको क्योंकि मैं समझा रहा हूँ इसलिए मैं आपको यहाँ पे ये भी बना बना के बता रहा हूँ कि क्या हो सकता है। तो चलते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो स्टेटमेंट बोल रहा है नो गोट इज पिग, कोई भी गोट पिग नहीं है। सेकंड स्टेटमेंट है ऑल गोट्स आर डॉग्स, सभी गोट जो है वो डॉग है। ये बन गया हमारा लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम। अब हम देखते हैं कि कंक्लूजन। पहला कंक्लूजन बोल रहा है नो पिग इज डॉग, कोई भी पिग डॉग नहीं है, और ये क्या है, डेफिनेट है, हर केस में इसको सही होना है। बट ध्यान से देखना और समझना, रिस्ट्रिक्शन जो है वो गोट और पिग के बीच में है, डॉग और पिग में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो ये जो डॉग है इसको मैं ओवरलैप करा के पिग को टच कर सकता हूँ, और उस केस में हम ये नहीं बोल पाएंगे कि नो पिग इज डॉग, कि कोई भी पिग डॉग को टच नहीं कर रहा है, नो पिग इज डॉग। तो जो पहला कंक्लूजन है वो फॉलो नहीं करेगा क्योंकि हमने इसको गलत प्रूफ कर दिया, और एक भी केस में अगर फॉलो नहीं कर रहा है तो डज नॉट फॉलो। फिर हम देखते हैं नेक्स्ट कंक्लूजन, जहां बोल रहा है ऑल पिग आर डॉग, सभी पिग डॉग है, और ये डेफिनेट कंक्लूजन है, इसको हर केस में सही होना है फॉलो होने के लिए। पर यहाँ तो हम देखते ही बोल सकते हैं कि पिग और डॉग में कोई ओवरलैप नहीं हो रहा है, तो आप गारंटी से आप ये बात नहीं बोल सकते कि सभी पिग डॉग हैं। ये पॉसिबिलिटी हो सकती है बट ये डेफिनेट नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखना। तो ये भी फॉलो नहीं करेगा। थर्ड कंक्लूजन बोल रहा है many dogs are not goats. Many का क्या मतलब होता है? मैनी का मतलब होता है सम, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो कंक्लूजन क्या कह रहा है? तो कंक्लूजन क्या कह रहा है? Some dogs are not goat. अब ऑल गोट्स आर डॉग्स के केस में क्या डायग्राम बनता है हमारा? एक तो गोट अंदर आ जाएगी डॉग के, और दूसरा डॉग और गोट में कंप्लीट ओवरलैप हो जाएगा, क्योंकि देख के तो आपको लगेगा कि यहाँ पे जो डॉग्स हैं वो गोट नहीं है, पर ये डेफिनेट का केस है, सभी केसेस देखने हैं, एक में भी गलत तो गलत। तो इस केस में क्या हम बोल सकते हैं कि some dogs are not goat, जब डॉग्स और गोट का हम कंप्लीट ओवरलैप करा सकते हैं। ऑल के केस में यही दो डायग्राम बनते हैं, पहला ये, दूसरा ये। तो सेकंड केस में ये फॉलो नहीं करेगा, और एक भी बार फॉलो नहीं करेगा तो डज नॉट फॉलो। इसी से मिलता जुलता है हमारा नेक्स्ट कंक्लूजन जो बोल रहा है all dog can be goat. अब ये पॉसिबिलिटी का केस है, ध्यान से समझना। पॉसिबिलिटी के केस में एक भी बार सही तो सही। इस डायग्राम को तो देख के हम ये बोल नहीं सकते कि all dog can be goat, but practice हो जाएगी तो आप समझ जाओगे कि मैं गोट को अगर बड़ा कर दूंगा और डॉग से ओवरलैप करा दूंगा तो ये बात मैं बोल पाऊंगा। पर क्योंकि अभी प्रैक्टिस नहीं है तो इसको देख के आप बोल नहीं पाओगे कि all dog can be goat, but इस डायग्राम को देख के आप कह सकते हो कि all dog can be goat. तो ये क्या करेगा, ये फॉलो करेगा। तो इसका मतलब है सिर्फ फोर्थ वाला जो कंक्लूजन है दैट विल फॉलो, और दूसरे फॉलो नहीं करेंगे, और ना ही दूसरे में हमें कहीं कोई कॉम्प्लीमेंट्री पेयर दिख रहा है। चलते हैं अपन आगे। तो सबसे पहले लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम बना लें। Some toys are pen, no pen is bag. अब देखते हैं पहला कंक्लूजन। ये बोल रहा है सम टॉयज आर बैग्स, कुछ टॉयज बैग है, और ये क्या बोल रहा है, डेफिनेट है, मतलब हर केस में ये सही बात है। पर हमारे लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम में ही हमें दिख रहा है कि टॉयज और बैग में कोई भी ओवरलैप नहीं है, तो ये तो डज नॉट फॉलो। नेक्स्ट देखते हैं नो टॉय इज बैग, कोई भी टॉय बैग नहीं है, ये भी डेफिनेट है, इसका मतलब इसको हर केस में सही होना है। अब देख के तो ये बात सही लग रही है कि कोई भी टॉय बैग नहीं है, बट आपको पता है कि टॉय और बैग में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जो रिस्ट्रिक्शन है वो किस में है, पेन और बैग में। तो मैं टॉय को इधर से ले जाकर बैग से ओवरलैप करा सकता हूं। उस केस में ये वाली बात कि नो टॉय इज बैग वाली बात क्या हो जाएगी, गलत, ये फॉलो नहीं करेगी। देखो इसको यूं समझो कि पेन और बैग आपस में बात नहीं कर रहे हैं, पेन और बैग आपस में बात नहीं कर रहे हैं, बट टॉय और बैग तो आपस में बात कर सकते हैं। ऐसा कहीं पे भी स्टेटमेंट में नहीं था कोई रिस्ट्रिक्शन इनके बीच, इसलिए टॉय और बैग में हम ओवरलैप करा सकते हैं। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो फर्स्ट और सेकंड कंक्लूजन जो है दोनों ही फॉलो नहीं कर रहे, सम और नो वाला केस है और एलिमेंट सेम है, तो ये आपस में क्या बनाएंगे, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर। तो इधर वन और टू फॉलोज, ऐसा आपको ऑप्शन दिख जाएगा। फिर हम देखते हैं next conclusion, some toys are not bags, are definite का है, ठीक है, ये बात हर केस में सही होना पड़ेगी। अब इसको ध्यान से देखना, ये एग्जाम में आता है। यहां पर जो टॉयज है ये जो है ये बैग्स नहीं हो सकते किसी भी केस में। आपको पता है कि जो पूरे ही पेन है वो कभी बैग नहीं हो सकते, तो ये जो रेड वाला एरिया है यहाँ पे जो पेन है ये भी कभी बैग नहीं होंगे, और यहाँ पे जो टॉय होंगे वो भी कभी बैग नहीं हो सकते क्योंकि इनका ओवरलैप है। तो some toys are not bags वाला कंक्लूजन फॉलो करेगा। एग्जाम में पूछा जाता है ये। आप सम वाले केस के चारों ही पॉसिबिलिटी बना लो।
सभी में आपको टी और पी में ओवरलैप कुछ तो मिलेगा ही मिलेगा, और अगर टी और पी में ओवरलैप है तो वो वाला एरिया जो है वो कभी भी बैग नहीं हो सकता। तो अभी हमने देखा था ये वाला जोन, इस केस में ये वाला हो जाएगा जो कभी बैग नहीं हो सकते। यहाँ पे भी टॉय और पेन का ओवरलैप है, यहाँ पे ये वाला जोन रहेगा जो कभी ओवरलैप नहीं हो सकता, और चौथे केस में तो पूरा ही है जो ओवरलैप नहीं हो सकता। अब प्रैक्टिस से मुझे तो पता है कि इसी से मैं मेरा आंसर बता दूंगा, बट समझने के लिए ज़रूरी है कि क्यों वाला किसी भी केस में ट्रू रहेगा। तो ये थर्ड केस को बहुत अच्छे से समझ लेना, कॉपी में खुद से भी करके देख लेना ताकि आपको क्लैरिटी रहे। फिर देखते हैं अपन fourth case, some toys can be bags, possibility का क्वेश्चन है और ये ऑलरेडी हम बना चुके हैं, जहां हमने टॉय और बैग में ओवरलैप करके बताया था कि ये पॉसिबल है, तो ये कंक्लूजन भी फॉलो करेगा। ये वाले जो टॉयज हैं ये बैग से टच हो सकते हैं। इस तरीके से हम डायग्राम बना सकते हैं। तो आपका आंसर क्या रहेगा, थर्ड और फोर्थ फॉलो कर रहे हैं एंड ईदर वन और टू फॉलोज। इसके बाद हम चलते हैं आज के हमारे लास्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन कह रहा है all buses are cars, all का लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम बना लें हम। Some cars are not trains, तो जब नॉट वाला डायग्राम आता था तो हमने देखा था लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम कैसे बनता है, हम उनको दूर दूर बना देते हैं, तो ट्रेन को हम कार से दूर बना देते हैं। तो सम नॉट में जो दो केस बनते हैं मैं वो आपको बना के बता देता हूँ नीचे, ताकि कंफ्यूजन नहीं हो आपको। एक तो कार और ट्रेन को दूर रख दिया और दूसरा ये वाला बनेगा, some cars are not trains. ठीक है, अब देखते हैं एक एक कंक्लूजन को। नो ट्रेन इज कार, कोई भी ट्रेन कार नहीं है, डेफिनेट है, देख के ठीक लग रहा है, बट हमें पता है कि इस केस में हम ये बात नहीं कह सकते। जब ट्रेन कार के अंदर आ जाए तो ये कंक्लूजन फॉलो नहीं करेगा। फिर नेक्स्ट है some cars are trains, definite का केस है क्योंकि आर आया है, लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम में ही दिख रहा है कि ये बात फॉलो नहीं कर रही, कार और ट्रेन में कोई भी ओवरलैप नहीं हो रहा, तो यहीं पे हमने लिख दिया कि डज नॉट फॉलो। अब अगर आप फर्स्ट टू कंक्लूजन्स को देखोगे तो दोनों ही फॉलो नहीं कर रहे, नो और सम वाला पेयर है, एलिमेंट्स सेम है, और सम और नो के केस में एलिमेंट्स का ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं होता है, तो ये आपस में क्या बनाएंगे, ये आपस में बनाएंगे कॉम्प्लीमेंट्री पेयर, इधर और वाला। फिर अपन देखते हैं third conclusion, all trains may be buses, may be मतलब पॉसिबिलिटी, तो क्या सभी ट्रेन बसेस हो सकती हैं क्या? तो अगर मैं इस केस की बात करूं जब मैं कार के अंदर ट्रेन को ले जाऊं, तो अगर ये पूरे के पूरे ट्रेन को उठा के मैं कार के अंदर ले जाऊं और एट द सेम टाइम वो बस के भी अंदर आ जाए, तो क्या मैं कह सकता हूं ऑल ट्रेन में भी बसेस? हाँ, मैं कह सकता हूं, ये पॉसिबिलिटी है। उस केस में सभी ट्रेनें क्या हो जाएंगी? बस हो जाएंगी। तो ये कंक्लूजन जो है ये फॉलो करेगा। इसको एक बार और रिपीट कर देता हूं। समझना क्या है कि सभी कार के अंदर बसेस हैं, ये तो हमें पता ही है, और ये जो ट्रेन है ये मैं पूरे की पूरी कार के अंदर ले जा सकता हूँ, और कार के अंदर ले जाके अगर मैं इसको बसेस के अंदर रख दूं, उस केस में मैं कह सकता हूं कि ऑल ट्रेन में भी बसेस। और क्योंकि पॉसिबिलिटी का क्वेश्चन है, एक भी बार सही तो सही, तो ये उसको फॉलो कर रहा है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऑल बसेस में भी ट्रेन्स, पॉसिबिलिटी का क्वेश्चन है, एक भी बार सही तो सही। अब बोल रहा है कि सभी बसेस ट्रेन के अंदर आ जाएं, तो ये भी पॉसिबल है। मैं कार के अंदर ट्रेन ले जा सकता हूं और मैं ऐसा डायग्राम भी बना सकता हूं जहां मैं पूरी बसेस को ट्रेन के अंदर ले लूं। एक बार मैंने सभी ट्रेनों को बस के अंदर लिया था, इस बार मैंने सभी बसेस को ट्रेन के अंदर ले लिया, तो ये चीज़ भी फॉलो करेगी। तो आप देख रहे हो कि लीस्ट पॉसिबल वेन डायग्राम के साथ हमें दूसरे केस का भी हमेशा ध्यान रखना है, और हमने इस कंडीशन को वॉयलेट नहीं किया है। हमने थर्ड और फोर्थ दोनों ही केस में ट्रेन को किस में रखा है? कार के अंदर। एक बार ट्रेन बस के अंदर चले गई, एक बार ट्रेन के अंदर बस आ गई। बस ये अगर आप समझ गए तो आपके बेसिक्स बहुत अच्छे हो गए हैं। और इसको एक बार रिवाइज करना, एक बार में चीज़ें हमारे दिमाग में सेट नहीं होती, अच्छे से रिवाइज करना, इसको प्रैक्टिस करना। मैं आपको इसके लिए प्रैक्टिस सेट भी दे रहा हूँ, और उसके बाद जितने ज़्यादा क्वेश्चंस कर सकते हो आप करना, ताकि आपको कॉन्फिडेंस आए। तो आप लोगों के लिए प्रैक्टिस सेट है, इन क्वेश्चंस को करना और मुझे कमेंट सेक्शन में आपके आंसर बताना, और इनसे रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। तो ये पांच क्वेश्चन है आपके लिए। इसी के साथ करते हैं अपना सेशन एंड। Thank you. तो देखते हैं हम आज का हमारा quote, success is not instant. Success कभी हमें हाथों हाथ नहीं मिलती है। आप सब लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और कई बार आप लोग डिमोटिवेटेड फील करते होगे कि हम इतनी मेहनत कर रहे हैं फिर हमारा हो क्यों नहीं रहा है। इसका ये मतलब नहीं कि आप लोगों में टैलेंट नहीं है या आप मेहनत नहीं कर रहे हो, बट सफलता पाने में समय लगता है। तो यही सलाह दूंगा मैं आपको कि थोड़ा पेशेंस रखो, सक्सेस आपको जरूर मिलेगी। अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thank you. तो दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि ऐसा ही क्वालिटी कंटेंट आपको मिलता रहे जो हेल्प करे आपको आपकी Exam Prep में, तो सर्कल में जो गामा का लोगो दिख रहा है उसको क्लिक करें और चैनल को Subscribe करें। Thank you.